नमस्कार, स्वागत है आपका The India Top में। मेरा नाम है विशाल। पटना का वो लठमार ADM जिन्होंने छात्रों को बेरहमी से पीटा। 22 अगस्त का वो दिन था जब पटना के डाक बंगले चौराहे पर सीटेट बीटेट के छात्र अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर के प्रदर्शन कर रहे थे। अचानक adm kk singh ने छात्रों पर बेरहमी से पिटाई की। एक छात्र को बेरहमी से इतना पीटा, उनके कान से खून निकलने लगा और उनके हाथ में झंडा भी था, राष्ट्रीय ध्वज जो हमारा देश का तिरंगा झंडा है। और इसको लेकर के पूरा जो वीडियो है सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। पूरे देश में थूथू हुई ADM की और साथ ही साथ Bihar की भी किरकिरी हुई। इसको लेकर के हम बात कर रहे हैं उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की, जिन्होंने संज्ञान लिया और पटना DM को फोन करके जांच करने का आदेश दिया। पटना DM चंद्रशेखर ने उसी दिन जांच कमेटी बना करके जांच रिपोर्ट तीन दिन में सौंपने को कहा था। जांच देखिए बारह दिन हो गया। बारह दिन के बाद अब ये जांच रिपोर्ट सौंपा गया है, क्योंकि जो जांच अधिकारी दो सौंपे गए थे उन्होंने कहा कि पाँच दिन का अतिरिक्त समय हमें चाहिए और उनको अतिरिक्त पाँच दिन का समय दिया गया। अब बारह दिन में ये रिपोर्ट पेश किया गया है पटना DM को। पटना DM चंद्रशेखर के पास ये रिपोर्ट आया और पटना DM ने adm kk singh को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया गया है और पूछा है कि आपने इस तरीके से क्यों पीटा, आपने बल पर पूर्वक जो लाठी इस्तेमाल किया क्यों किया, और जिस तरीके से आपने पीटा है राष्ट्रध्वज का अपमान किया गया है और ऐसी कार्रवाई होगी जो कि अधिकारी याद रखेंगे छात्रों को पीटने से पहले। ये बात सामने आ रही है और इसको लेकर के देखिए बीते दिनों बवाल मचा था पूरे देश में। biharpolice की किरकिरी हुई थी, Bihar सरकार की किरकिरी हुई, हुई थी। चलिए हम आपको विस्तार से पूरा मामला आपको हम बताते हैं। दरअसल पटना के डाक बंगला चौराहे पर 22 अगस्त को टीटी बीटेट सीटेट अभ्यर्थी पर हुए लाठीचार्ज के मामले में आखिरकार ADM लॉ एंड ऑर्डर दोषी पाए गए हैं। जांच कमेटी ने DM को रिपोर्ट सौंप दी है, जिसके बाद पटना ADM चंद्रशेखर ने adm kk singh को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है और फाइनली जवाब मांगा गया है। मिली जानकारी के अनुसार जांच कमेटी ने सभी बिंदुओं पर जांच की, जिसमें डाक बंगला चौराहे पर लगे सीसीटीवी फुटेज, पुलिस अधिकारियों के बयान के बाद यह पाया है कि adm kk singh ने जरूरत से ज़्यादा बलपूर्वक प्रयोग किया और तिरंगे जो राष्ट्रध्वज तिरंगा था उसका भी अपमान किया गया। जांच कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक ADM को छात्र की पिटाई नहीं करनी थी। जब छात्र हाथ में तिरंगा लेकर प्रदर्शन कर रहा था तो उसे सीधे तौर पर गिरफ्तार करना चाहिए था। जांच कमेटी ने ADM की पूरी कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए उन्हें दोषी माना है।
बता दें, बीते 22 अगस्त को सातवें चरण के प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षक बहाली के विज्ञापन जारी करने की मांग को लेकर राज्य भर के अभ्यर्थी डाक बंगला चौराहे पर प्रदर्शन करने पहुंचे थे। तभी वहां मौजूद ADM KK Singh law and order ने तिरंगा लिए एक छात्र को, जिसका के नाम अनिसुर रहमान है, बेरहमी से पिटाई कर दी और तिरंगे पर लाठी चलाया था, जिसके बाद बवाल मचा। डिप्टी cm तेजस्वी यादव ने जिलाधिकारी से पूरे मामले को जांच करने और कार्रवाई का आदेश दे दिया था, जिस, जिसके बाद DM ने जांच टीम गठित की। जांच का DM, जांच का जो जिम्मा है डीडीसी पटना और एसपी सिटी को दिया गया, जिसमें काफ़ी देर भी हुई। माना जा रहा है कि adm पर बड़ा एक्शन हो सकता है और उनके ऊपर, उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज किया जा सकता है, क्योंकि राष्ट्रध्वज का अपमान हुआ था और उसमें adm की नौकरी पर भी तलवार लटक सकती है। इधर पीड़ित छात्र अनिसुर रहमान की हालत अब भी गंभीर बनी हुई है, क्योंकि गले और कान के पास इंजरी होने से वो बुरी तरह घायल हो गया था। तो देखिए, इस तरीके से लगातार जो खबरें चल रही थी सोशल मीडिया पर, वो सीसीटीवी फुटेज को खंगाला गया और जो तमाम जो चैनल में ये खबर चल रही थी और रिकॉर्ड जो कैमरा में था, तमाम चीज़ों को खंगाला गया है। जो दो जांच अधिकारी थे उन्होंने पूरा जांच करके पटना के DM को जांच रिपोर्ट सौंप दिया है। अब कार्रवाई का वक्त है, अब कार्रवाई होगा, ऐसा कार्रवाई होगा कि patna adm या पटना के जो पुलिस अधिकारी हैं वो याद रखेंगे छात्रों को, बेकसूर छात्रों को पिटने से पहले। जिस तरीके से उनका कान में ब्लड ब्लड निकल रहा था, अभी तक वो गंभीर हालत में है और इसको लेकर के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने खुद संज्ञान लिया था और DM से खुद बात किया था। अब कार्रवाई का दिन है, हो सकता है उनकी नौकरी भी जा सकती है, क्योंकि राष्ट्रध्वज का अपमान से जुड़ा हुआ है। फिलहाल इस खबर में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं किसी बड़ी खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।